नमस्कार, मैं हूं Aunindyo Chakravarty और आप देख रहे हैं Economy का हिसाब किताब। महंगाई दर छह सालों में सबसे ऊपर पहुंच गया है और इसके लिए सब्जी, दाल, मांस, मच्छी जिम्मेदार हैं। ऐसे समय में अर्थशास्त्री क्या कहते हैं कि खाने के चीजों का दाम कम करने का एक ही उपाय है, खेती में बड़े-बड़े प्राइवेट कंपनी आए और वो या तो खुद फसल उगाए, नहीं तो सीधा किसानों से खरीदकर शहरों में अपनी दुकानों में बेचे। इसको कहा जाता है ऑर्गेनाइज्ड रिटेल। क्या विदेशों में बड़ी कंपनियों से किसानों को फायदा मिला है? इस सवाल का हिसाब लगाएंगे आज और गरीब विरोधी गैंग के अर्थशास्त्रियों का पोल खोलेंगे इस एपिसोड में। सबसे पहले तो हम इस महंगाई दर को थोड़ी बारीकी से समझते हैं। दिसंबर 2019 में पिछले दिसंबर की तुलना में सब्जियों का दाम 60% बढ़ गया था। सरकारी नाप में सब्जियों में प्याज का हिस्सा 10% है। यह पैमाना कैसे तय किया जाता है? सरकार सर्वे करती है कि लोग कौन सी सब्जी कितनी खरीदते हैं। यानी अगर एक साल में आपने डेढ़ सौ रुपए की सब्जी खरीदी हो तो उसमें 10% यानी 15 रुपए का प्याज होगा और बाकी सब्जियों पर आपका खर्च होगा एक सौ पैंतीस रुपए। 15 प्लस 135 मतलब 150। अब सोचिए कि अगले साल जितना प्याज 15 रुपए में मिल रहा था, बिल्कुल उतना ही खरीदने के लिए आपको 120 रुपए देने पड़े। बिल्कुल ऐसा ही इस साल हुआ है, है ना। अब बाकी सब्जियों पर अगर आप 135 रुपए ही खर्च करें तो सब्जियों पर आपका कुल खर्च कितना होगा? 135 वही की वही, लेकिन प्याज 120 रुपए, यानी कुल खर्च 135 प्लस 120 255 रुपए। उतनी ही सब्जियों का दाम एक साल में 150 से बढ़कर 255 रुपए, यानी सब्जियों का दाम 70% बढ़ गया। और इसका कारण सिर्फ एक सब्जी, प्याज के दाम बढ़ने से। बाकी सब्जी बिल्कुल ज्यों के त्यों रहे। फिर भी आप अपने सब्जी वाले से भी पूछेंगे तो आपको पता चलेगा कि प्याज, आलू और लहसुन छोड़कर बाकी सब्जियों के दाम ज्यादा नहीं बढ़े हैं, बल्कि पिछले साल के लेवल पर ही हैं। और प्याज के भी जो दाम बढ़े हैं, क्या इससे किसानों को फायदा हुआ है? जी नहीं। किसानों का तो आधा फसल बारिश में खराब हो गया है। ज्यादा दाम में बेचने के बाद भी वो प्याज उगाने का खर्च पूरा नहीं कर पा रहे हैं। इसलिए फायदा हुआ है बड़े व्यापारियों का, बिचौलियों का, जो किसानों से सस्ते में खरीदकर दो गुना तीन गुना दाम में हमें बेचते हैं। कुछ अर्थशास्त्री कहते हैं कि बड़े व्यापारियों का ये शिकंजा तोड़ने के लिए बड़ी कंपनियों को खेती में आने देना चाहिए, यानी खेती को कॉर्पोरेटाइज करना चाहिए ताकि कंपनियां सीधा किसान से खरीदे और शहरों में अपनी दुकानों में बेचे।
इससे खाने की चीजों के खरीद फरोख्त में बिचौलियों का जो कब्जा है वो खत्म होगा, किसानों को भी बेहतर दाम मिलेंगे और हम सबको भी फायदा होगा इससे। लेकिन जैसे कि कृषि विशेषज्ञ देवेंद्र शर्मा जी ने दिखाया है, जहां बड़े कंपनियां भी हैं वहां भी किसानों को कुछ नहीं मिलता है। जैसे कॉफी में, जहां बड़ी कंपनियां अभी भी मौजूद है, एक कप कॉफी जिसके लिए आप किसी कॉफी शॉप में जाकर डेढ़ सौ दो सौ रुपए दे देते हैं, उसमें से सिर्फ एक रुपया, एक रुपया कॉफी उगाने वाले किसान को मिलता है। और ये सिर्फ भारत की बात नहीं है। देवेंद्र शर्मा जी लिखते हैं कि ब्रिटिश इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार इंग्लैंड में एक कप कॉफी का सिर्फ चार प्रतिशत किसान के खाते में जाता है। लैटिन अमेरिका से केले खरीदकर बड़ी कंपनियां अमेरिका में बेचती है और उसमें किसान को मिलता है एक रुपए में सिर्फ दो पैसे। अमेरिकी किसानों को भी उपभोक्ता जो खर्च करते हैं उसका सिर्फ बारह प्रतिशत ही मिलता है। यानी ऑर्गेनाइज्ड रिटेल या खेती में बड़ी कंपनियां आने से किसानों को कोई फायदा नहीं होता है। ऐसे में सिर्फ किसानों का कोऑपरेटिव ही किसान और उपभोक्ता दोनों के लिए फायदेमंद होगा। इसका मिसाल हमने दूध में देखा हुआ है। अमूल और मदर डेयरी की सफलता आप सबने देखा हुआ है। गरीब विरोधी अर्थशास्त्री कॉर्पोरेट का फायदा करवाने के लिए इस महंगाई के डंडे से किसानों पर वार करने की कोशिश करेंगे। सरकार कुछ करे या नहीं करे, इसके विरोध में किसान के साथ हम सबको साथ आकर खड़ा होना होगा।